टीवी serial ghum hai kisikey pyaar meiin आज रात के एपिसोड की शुरुआत होगी Virat के साथ, जो अपनी टीम के साथ पुलकित के घर पर पहुंच जाएगा और दरवाज़ा खटखटाने लगेगा। लेकिन दरवाजे पर ताला लगा देख वो अपसेट हो जाएगा। तभी पड़ोसी आएगी और उससे कहेगी कि घर पर तो कोई नहीं है। Virat कहता है कि कहाँ गए हैं सब लोग। वो कहती है पड़ोसन कि मुझे ये तो नहीं पता, लेकिन हाँ सब शादी जैसे कपड़े पहनकर गए थे, हो सकता है किसी शादी में गए हों। उसके बाद Virat कहता है पड़ोसी से कि और संगीता, संगीता कहाँ है? पड़ोसिन कहती है कि मुझे तो इस नाम की कोई औरत के बारे में कोई जानकारी नहीं है, यहाँ पर तो सिर्फ उनकी बेटी हरिणी और उनकी बहन माधुरी रहती है। दूसरी तरफ दिखाया जाएगा कि सोनाली आती है भवानी के पास और आधा जला हुआ संगीता वाला लेटर दिखाती है। शिवानी कहती है कि ये सब किसने किया होगा। निनाद ओमकार कहते हैं कि हो सकता है Sai ने किया हो। भवानी कहती है Sai ने लेटर चुराया पत्रलेखा के कमरे से और उसे जला करके डस्टबिन में फेंक दिया। उधर पुलकित घोड़े पर बैठता है और शादी के हॉल में पहुंच जाता है, जिसे देखकर Devi बहुत ज़्यादा खुश होती है। Sai Devi को खुश देखकर और खुशी में डांस करता देख बहुत ही ज़्यादा हैप्पी हो जाती है। बाद में Devi कहती है Sai से कि पुलकित को घोड़े पर बिठाओ, घोड़े पर बिठाओ। उसके बाद Devi Sai से कहती है कि तुम्हें पुलकित का welcome करना चाहिए जैसे कि घर की बहुएं करती हैं। तभी माधुरी और मेहता मिलकर के Sai के साथ में पुलकित का welcome करवाते हैं। उधर दिखाया जाएगा कि Virat अपने ऑफिस में लौट आता है और Sai को फ़ोन करने की कोशिश करता है, लेकिन Sai का फ़ोन ऑफ होता है। उधर Virat कहता है अपने एम्प्लॉय से कि Sai के फ़ोन की Location Track की जाए, आखिर वो कहाँ है। उधर Sai गेस्ट हाउस में पुलकित का welcome करती है और यहाँ पर पुलकित भी Sai से ब्लेसिंग लेता है और दूसरी तरफ Virat Sai के फ़ोन के लोकेशन को ट्रैक करने में कामयाब हो जाता है। वहाँ पर कहता है ट्रैक करने वाला शख्स Virat से कि सर ये किसी, अ, Marriage Hall या फिर किसी ऐसे जगह का फंक्शन का एड्रेस है जहाँ पर बर्थडे पार्टीज़ या शादियाँ होती हैं। Virat को ज़रा सी भी देर नहीं लगती कि आखिर Sai वहाँ पर क्या कर रही है ये समझने में। उधर पुलकित देवयानी की शादी की रस्में शुरू की जाती हैं, जहाँ पर Sai सब सारी रस्में निभाते हुए देवयानी का कन्यादान की रस्म भी निभाती है। दूसरी तरफ Virat अपनी पूरी टीम के साथ उस लोकेशन पर पहुंच जाता है जहां पर Virat के नज़रों से छुपकर Sai शादी करवा रही होती है। और इसी बीच में पुलकित अपनी शादी की पुरानी खूबसूरत यादें रिकॉल करता है, कैसे उसने श-, अ, पहले देवयानी को मंगलसूत्र पहनाया था और उसे अपना बनाया था। बाद में देवयानी पुलकित दोनों एक दूसरे को माला पहनाते हैं। Sai ये देखकर बहुत खुश होती है और वो भगवान से प्रार्थना करती है कि बप्पा एक बार इनकी शादी हो जाए, जब तक शादी नहीं हो जाती बस प्लीज़ आप Virat सर को यहाँ पर मत आने देना।
घर पर दिखाया जाएगा कि भवानी निनाद, ओमकार और pakhi से बात कर रही होती है sai के बारे में और pakhi से कहती है कि तुम Virat को कॉल लगाओ ना, पूछो कि क्या देवयानी और sai के बारे में कुछ पता चला। और पुलकित यहाँ पर जैसे ही देवयानी को मंगलसूत्र पहनाने वाला ही होगा, देवयानी उसे रोक देती है। ये देखकर सारे वहाँ पर मौजूद लोग घबरा जाते हैं और sai भी टेंशन में आ जाती है कि आखिर देवयानी ऐसा कर क्यों रही है। sai कहती है कि क्या हुआ ताई, आप ऐसा क्यों कर रही हैं? तब देवयानी कहती है कि sai मेरा पर्स दे। वहाँ पर sai पर्स देती है देवयानी को और देवयानी sai की दी हुई वो गोल्ड चेन निकालती है और पुलकित को देती है और कहती है कि क्या तुम इसे भी मेरे मंगलसूत्र के साथ मुझे पहना दोगे प्लीज़। ये देखकर sai की आंखें नम हो जाती हैं और वो बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है। फाइनली पुलकित मंगलसूत्र पहनाता है और sai वाली चेन भी पहना देता है, जिसे पहनने के बाद Devi बहुत ज़्यादा सुंदर लगती है और खुश भी हो जाती है। और तभी वहाँ पर Virat अपनी पूरी टीम के साथ फंक्शन हॉल में पहुँच जाता है। तभी वहाँ पर pakhi का फ़ोन आता है Virat के पास और कहती है कि क्या हुआ, तुम्हें Devi ताई और sai का कुछ पता चला? Virat कहता है कि हाँ, मैं शादी के फंक्शन हॉल में पहुँच चुका हूँ। यही हो जाएगा आज रात के एपिसोड का एंड, जिसके बाद क्या होगा देखिए आप हमारी नेक्स्ट रिपोर्ट में।